Hello friends, welcome back to Garbh Guru. मैं dr priyanka yadav और आज हम बात करने वाले हैं pregnancy के दौरान कुछ ऐसे फूड्स है, कुछ ऐसी खान पान की चीज़ें हैं जो आपको बिल्कुल अवॉइड करनी चाहिए, जिससे आपके बच्चे को कोई नुकसान ना हो। कुछ ऐसे फूड्स रहते हैं जो या तो आपके बच्चे के दिमाग के लिए यानी कि उसके ब्रेन डेवलपमेंट के लिए अच्छे नहीं होते हैं। कुछ ऐसे फूड्स हैं जो आपका यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन यानी कि बच्चेदानी में कॉन्ट्रैक्शन बढ़ा देता है, जिससे लेबर शुरू हो जाता है, या फिर अर्ली डेज में खाएंगे तो बच्चा मिस होने के चांसेस हो जाते हैं। और कुछ फूड ऐसे भी रहते हैं जो लेने से आपका जो बच्चेदानी का मुख होता है, सर्विक्स होता है, वो खुल जाता है और उसके चलते वहाँ पर डिलीवरी हो जाती है अर्ली, या फिर आगे के दिनों में यानी कि पहले तीन महीने में आप वो खाएंगे तो बच्चा मिस होने के चांसेस हो जाते हैं। तो ऐसे कुछ चीज़ है, है जो आपको अवॉइड करनी चाहिए pregnancy के दौरान, ताकि बच्चे को कोई नुकसान ना हो, उसका ग्रोथ अच्छे से होता रहे और आपकी डिलीवरी ऑन टाइम पे हो। जैसे कौन से फूड है, कब नहीं लेने चाहिए, यदि लेना चाहते हैं तो कितनी मात्रा में आपको लेनी चाहिए, ये सारी चीज़ें आज हम इस video में डिस्कस करने वाले हैं। फ्रेंड, आखिरी तक जुड़े रहिएगा। video अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलना है और अभी तक Garbh Guru को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आपकी pregnancy हेल्दी रहे उसके लिए बहुत सारे वीडियोस, बहुत सारी टिप्स हम लेते आएंगे। तो चलो फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। pregnancy के दौरान कौन सी खान पान की चीज़ें, कौन से फूड्स आपको अवॉइड करने चाहिए। सबसे पहला फूड जो है वो है मेथी। मेथी यानी कि फेनुग्रीक। मेथी आपको क्यों नहीं खानी चाहिए, वो क्या काम करता है? मेथी के अंदर फाइटो एस्ट्रोजन नाम का एक तत्व रहता है जो आपके यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन यानी कि बच्चेदानी में कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट कर देगा। यदि आप लेट यानी कि आठवें नौवें महीने में खाएंगे तो लेबर अर्ली स्टार्ट हो जाएगा, और यदि आप पहले तीन महीने में खाएंगे तो आपके मिसकैरेज के चांसेस हो जाएंगे। तो मेथी के अंदर फाइटोएस्ट्रोजन है वो इस तरह से कॉन्ट्रैक्शन बढ़ा देता है। मेथी इसलिए हम जनरली डिलीवरी के बाद सजेस्ट करते हैं ताकि जो बच्चेदानी में खून हो एक्स्ट्रा या फिर अच्छे से वो क्लियर हो जाए, सारी चीज़ें बाहर निकल जाए, वो स्ट्रोंग हो जाए और दूध भी बढ़ाता है। मेथी के लड्डू आपने सुने होंगे, डिलीवरी के बाद वो कंपलसरी रहते हैं। तो मेथी आपको pregnancy के दौरान बिल्कुल नहीं खानी चाहिए। pregnancy एक बार बच्चा बाहर आ जाए, डिलीवरी के बाद आप वो खा सकते हैं। और यदि pregnancy के दौरान यदि मेथी खाना चाहते हैं तो डेली के तीन चार दाने जो हम दाल वगैरह डालते हैं उसमें डाल के खा सकते हैं, उतना खाने में कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन मेथी का लड्डू खा लिया या मेथी का पानी पी लिया, इस तरह से आपको अवॉइड करना है। सब्जी वगैरह में थोड़े से दाने आपके लिए सेफ है, वो कोई साइड इफेक्ट नहीं करेगा। दूसरा ऐसा फूड है जो आपको पूरी pregnancy के दौरान नहीं खाना चाहिए और बहुत फेमस भी है, वो है पपीता। कच्चा पपीता आपको नहीं खाना चाहिए। उसके दो रीज़न है। सबसे पहले उसके अंदर पेपेन और पेप्सिन नाम के ऐसे द्रव्य रहते हैं जो फीटल ग्रोथ जो रहता है, आपके बच्चे का जो विकास रहता है, ऑर्गन डेवलपमेंट रहता है, उसको वो स्लो डाउन कर देता है, कम कर देता है।
और उसके अंदर जो लेटेक्स नाम का द्रव्य रहता है वो यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन बढ़ा देता है। तो पहले तीन महीने में यदि कच्चा पपीता खाएंगे तो बच्चा निकलने के चांसेस होते हैं। बहुत सारे ऐसे लेडीज़ होते हैं जिसको बच्चा चाहिए नहीं होता है, अनवांटेड होता है जो pregnancy, उसको निकालने के लिए पपीता खाते हैं। और पहले के ज़माने में भी कच्चा पपीता देते थे लेडी को ताकि वहाँ पर बच्चा अच्छे से निकल जाए, साफ हो जाए बच्चेदानी पूरी। तो कच्चा पपीता आपको बिल्कुल ही अवॉइड करना चाहिए। यदि आखिरी दिनों में खाएंगे नौ महीने के आसपास आप लेबर के दौरान, तो वहाँ पर यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन वो बढ़ा देता है। तीसरा फूड, यदि आप नॉनवेज खाते हैं तो उसमें हाई मर्क्यूरी फिश। दूसरा, कच्चा आपको मीट मटन इस तरह से नहीं खाना है, बॉईल करके सब्जी बना के खा सकते हैं। इस तरह से यदि आप नॉनवेज फूड खाते हो तो बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि उसमें बैक्टीरिया इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं, जो pregnancy को वहाँ पर टर्मिनेट करने तक के केसेस हमने देखे हैं। तो यदि नॉनवेज फूड खा रहे हैं तो आप उसकी सब्जी वगैरह बना के अच्छे से धोने के बाद खा सकते हैं। और यदि फिश खा रहे हैं तो हाई मर्क्यूरी फिश आपको अवॉइड करनी चाहिए। यदि आप सुबह में उठते ही स्प्राउट्स खा रहे हैं, यानी कि मूंग चना इस तरह से आप रात में भिगो के अंकुरित करके खा रहे हैं, जो बच्चे के ग्रोथ के लिए, प्रोटीन के लिए बहुत ही अच्छे से हेल्प करता है। लेकिन उसमें भी एक ध्यान आपको रखना चाहिए कि यदि आप स्प्राउट्स खा रहे हैं pregnancy के दौरान तो वो आपको कच्चे नहीं खाने हैं, बॉईल करके खाओ, एक दो सीटी मार दो, उसके बाद आप खाओ। तो यदि उसके अंदर जो माइक्रोब्स रहेंगे, क्योंकि वो यदि आप उसको भिगोएंगे रात में फिर उसको स्प्राउट्स करेंगे तो वो प्रोसेस में वहाँ पर कभी-कभी बैक्टीरियल ग्रोथ भी साथ में हो जाता है। कच्चा खाएंगे तो बैक्टीरिया पेट में जाएगा, डायरिया की या फिर और कोई दिक्कत हो सकती है आपको, जिसके चलते आगे बच्चे को भी नुकसान हो सकता है। तो यदि आप स्प्राउट्स खा रहे हैं तो उसको आप पकाने के बाद ही खाएंगे। और इसी तरह से आपको दूध भी कच्चा नहीं पीना है। कई कई लोग स्पेशली रूरल एरिया में ऐसे लोग रहते हैं, हमने खुद ने देखा है कि जैसे ही दूध निकालते हैं गाय से, वो ऐसे ही तुरंत ही पी जाते हैं। तो दूध आप पी सकते हैं, लेकिन बॉईल किए बगैर आपको नहीं पीना है, उससे बैक्टीरियल इन्फेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। दूसरा फूड जो अवॉइड करना है वो है आजीनोमोटो। स्पेशली आप यदि चाइनीज़ लेवर है, चाइनीज़ फूड खा रहे हैं तो वो खा सकते हैं, उसको हम बंद नहीं करवा रहे हैं, लेकिन उसके अंदर आजीनोमोटो आपको नहीं डालना है, क्योंकि उसके अंदर ऐसे द्रव्य रहते हैं, वो इस तरह से काम करता है कि बच्चे के ब्रेन डेवलपमेंट में वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा कम हो जाता है ब्रेन डेवलपमेंट। तो बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको नहीं खाना, या फिर चाइनीज़ खाना हो तो उसके अंदर आजीनोमोटो आप अवॉइड कीजिएगा। दूसरा फूड जो कंप्लीट अवॉइड करना है वो है तिल, सिसमी सीड। वो क्यों नहीं खाना चाहिए? क्योंकि वो पपीता की तरह काम करता है, बच्चे को बाहर निकालने में, उसका ग्रोथ कम करने में वो हेल्प करता है। पहले के ज़माने में जब ये मेडिसिन्स नहीं थी तब पपीता और ये जो तिल होते हैं उसको बच्चे को निकालने के लिए या फिर डिलीवरी के बाद यूट्रस को क्लीन करने के लिए हेल्प करता था, उस तरह उस टाइम पे वो यूज़ करते थे। तो तिल भी आपको pregnancy के दौरान अवॉइड करने चाहिए।
दूसरा है पाइनएप्पल। पाइनएप्पल यदि आप एक या दो स्लाइस डेली की खाएंगे तो चलेगा, लेकिन ज़्यादा मात्रा में पाइनएप्पल खाएंगे तो वो सर्विक्स होता है, यानी कि बच्चेदानी का जो मुख होता है उसको सॉफ्ट कर देता है और लेबर की प्रोसेस स्टार्ट करवा देता है। तो पाइनएप्पल भी बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको अवॉइड करना है। यदि आप चाय बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं लेनी है, चाय ले रहे हैं तो दो कप डेली की चाय चलेगी, उससे ज़्यादा मात्रा में लेंगे तो नुकसान हो सकता है। अल्कोहल बिल्कुल अवॉइड करना है, कैफीन अवॉइड करना है ज़्यादा मात्रा में, यानी कि दो कप कॉफ़ी पी सकते हैं, उससे ज़्यादा मात्रा में आपको नहीं पीनी है। यदि आप टोबैको किसी भी फॉर्म में ले रहे हैं, चाहे वो स्मोकिंग के रूप में या फिर चू कर रहे हैं, तो टोबैको भी आपको बंद करनी है। तो ये सारी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो लेने से बच्चे को नुकसान हो जाता है। हाँ, आपने नौ महीने के दौरान एक दो बार तीन बार थोड़ी सी क्वांटिटी में ले ली तो बहुत ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं होनी है, लेकिन ज़्यादा मात्रा में खाने से नुकसान हो सकता है। और भी इसमें से कुछ दिक्कत हो, कोई क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे क्यू एन लाइव सेशंस होते रहते हैं, जल्दी से आंसर मिल जाएंगे। और यदि video अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, और अभी तक Subscribe नहीं किया Garbh Guru तो कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चले फ्रेंड, फिर जल्दी मिलेंगे नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.